तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कितने टाइप्स के लिथियम आयन सेल आते हैं और कौन से सेल किस पर्पस के लिए ज्यादा बेस्ट है। तो अभी मेरे साथ जो है महेश सर है, उन्हीं के साथ में जो है इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहना। फटाफट वीडियो करते हैं स्टार्ट।
काफी डिफरेंट टाइप्स के लिथियम के सेल अवेलेबल है और ये जो है वो लिथियम पॉलीमर का सेल है। फिर ये जो ग्रुप आपको दिख रहा है वो एनएमसी लिथियम आयन का सेल जिसे कहते हैं, और ये वाला जो ग्रुप है उसको लिथियम फॉस्फेट यानी कि लाइफ पीओ फोर जिसे कहते हैं, और ये उन्हीं ग्रुप का लिथियम प्रिज्मेटिक सेल है।
ओके, तो ये जो सेल दिख रहे हैं सभी चीज में डिफरेंस क्या क्या है?
आ, देखो एक तो मेनली जो डिफरेंस है उसका साइज का डिफरेंस है। आप जैसे ये एकदम फ्लैट साइज है, ठीक है, ये छोटे राउंड साइज में है, ये फिर देखो आप इतना बड़ा साइज है इसका।
हम्म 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 तो मीन्स साइज बड़ा है तो फिर परफॉर्मेंस और बाकी चीज में भी तो फर्क होगा ना।
तो हाँ करेक्ट, डेफिनेटली साइज वाइज भी फर्क पड़ता है और उसका परफॉर्मेंस में भी फर्क पड़ता है। जैसे ये वाला सेल देख लीजिए, लिथियम आयन का सेल है, ठीक है, ये तीन पॉइंट सात वोल्ट का है, ये छोटा सेल है, ये तीन पॉइंट सात वोल्ट का है, इतना बड़ा सेल है फिर भी तीन पॉइंट दो वोल्ट का है।
हम्म हम्म
इस इसके अंदर आप छह हज़ार एम एच का कैपेसिटी है और इसका जो कैपेसिटी है वो दो हज़ार या फिर दो हज़ार नौ सौ मैक्सिमम कैपेसिटी उसका रहता है।
ओके
पावर इसमें ज्यादा है, एम्पियर इसमें ज्यादा है।
ओके, तो एक चीज समझ में नहीं आता, तो सब चीज सिर्फ पावर का ही फर्क है तो फिर इसको लिथियम आयन बोलते हैं, इसको लिथियम फॉस्फेट क्यों बोलते हैं?
हाँ, क्योंकि इसमें क्या होता है कि लिथियम, इसको एनएमसी सेल बोलते हैं, जो कि अंदर निकल, मैंगनीज और कोबाल्ट का यूज होता है, ठीक है।
हम्म हम्म
और इसमें क्या होता है लिथियम आयन फॉस्फेट जो जो फॉस्फेट से रिप्लेस किया जाता है, जो कि ये इसका अग्रेसिवनेस बहुत ही कम हो जाता है ये सेल का।
हम्म
तो ये सेल आप कह सकते हो कि यूज में सबसे सेफ माना जाता है, जो कि लाइफ पीओ फोर सेल बोलते हैं। और ये जो दूसरा है लिथियम पॉलीमर सेल जिसको बोलते हैं, इसका डेंसिटी बहुत ही ज्यादा होता है, छोटी साइज में ये भी चार पॉइंट दो वोल्ट तक मैक्सिमम चार्ज होता है।
ओके, तो कहने का मतलब जितने भी इसमें सेल दिख रहे हैं सबके पर्पस अलग अलग है, सबके यूजेस अलग अलग है। तो इसमें से सबसे सेफ कौन सा है, मीन्स हम कौन सा किस चीज के लिए यूज कर सकते हैं जनरल?
देखो ये ये सेफ तो आप कह सकते हो कि सब सेल ज्यादा सेफ है, बट केमिस्ट्री के नेचर वाइज सबसे जो सेफ सेल माना जाता है वो लिथियम फॉस्फेट का सेल होता है।
Okay,
एनएमसी lithium ion और लिथियम पॉलीमर ये अगर पेनिट्रेट होता है तो इसमें चांसेस है ब्लास्ट होने के, बट जबकि लिथियम फॉस्फेट का जो सेल होता है अगर इसमें कुछ इश्यू आता है तो सिर्फ लिक्विड डिस्चार्ज हो जाता है, इसमें ब्लास्ट होने का कोई चांसेस नहीं है।
मीन्स अगर सेफ्टी वाइज देखने जाए तो लिथियम फॉस्फेट ज्यादा बेस्ट है।
करेक्ट, लिथियम फॉस्फेट सबसे बेस्ट है, बट उसका एक बहुत ही कम जगह पे यूज होता है, क्योंकि उसका साइज एक बहुत बड़ा हो जाता है। Size is the issue for any equipment. आप जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल देख लो या फिर अपना मोबाइल फोन ही देख लो, ठीक है ना, तो उसमें क्या है कि बहुत ही कम साइज होता है हमारे पास पावर को स्टोर करने के लिए।
हम्म हम्म ओके, मीन्स अगर जिसको साइज की रिक्वायरमेंट नहीं है और सेफ्टी फर्स्ट है तो फिर वो फॉस्फेट पे जा सकते हैं।
Definitely definitely
okay, अगर उसके बाद में अगर यहाँ पे यहाँ पे अगर हमको लिथियम आयन पे जाना हो तो मीन्स अगर परफॉर्मेंस चाहिए तो उसके लिए जा सकते हैं।
correct. Performance wise lithium ion का सबसे बेस्ट रहता है, क्योंकि वो कम साइज में ज्यादा पावर स्टोर कर सकता है।
ओके, तो फिर हम लिथियम पॉलीमर पे जा सकते हैं, क्यों लिथियम पॉलीमर आज मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल में नहीं यूज होता है?
देखो, एक तो लिथियम पॉलीमर जो सेल रहते हैं ना, उसका अग्रेसिवनेस सबसे ज्यादा होता है। वो मतलब में सबसे कम साइज में उसका पावर स्टोरेज बहुत ही ज्यादा होता है और इसका लाइफ कम होता है कंपेयर टू N M C और लिथियम फॉस्फेट।
हम्म
इसलिए इलेक्ट्रिक व्हीकल में अभी हम ये बहुत ही कम यूज कर आ, कर रहे हैं अभी। और ये दूसरा क्या है कि इसका जो लेयर होता है ना, वो इनकी तरह स्ट्रांग नहीं होता है, एकदम थिन लेयर पॉलीमर का लेयर होता है इसके अंदर।
हम्म पे सभी चीजें का कॉस्ट कैसा है, मतलब लिथियम आयन, लिथियम फॉस्फेट और पॉलीमर में कॉस्ट का कितना डिफरेंस रहता है?
आ, देखो, कॉस्ट वाइज अगर हम देखने जाए तो अभी की डेट में लिथियम फॉस्फेट का जो सेल है वो सबसे सस्ता आ रहा है। उसमें अगर आप बैटरी पैक बनाते हो तो आपका बैटरी काफी सस्ता बनेगा। बट जैसे कि मैंने कहा कि साइज मैटर करता है इलेक्ट्रिक व्हीकल में, या फिर कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन होती है जहां पे आपको विदाउट डाउट आपको पॉलीमर ही यूज करना पड़ता है, जैसे ड्रोन का हो गया, ठीक है, तो वहां पे बहुत कम साइज होता है। बट जैसे पॉलीमर का जो सेल होता है उसका प्राइस ज्यादा होता है सबसे, lithium ion cell है उसका प्राइस मीडियम होता है ये दोनों के बीच में। बट अगेन जैसे जो भी हमारा ईवी का जो बैटरी लगता है इलेक्ट्रिक व्हीकल में, वो साइज का इश्यू रहता है ना, इसलिए हमें मस्ट भी N M C use करते हैं ज्यादा। जहां पे साइज का कोई इश्यू नहीं है, स्टोरेज के लिए चाहिए, या फिर जैसे ई रिक्शा हो गया, वहां पे आप ये लिथियम फॉस्फेट का सेल यूज कर सकते हो, जो सबसे कॉस्ट इफेक्टिव है।
मीन्स कहने का मतलब जहाँ पे स्पेस अवेलेबल हो और कॉस्ट भी मैटर करता हो तो उसमें फॉस्फेट पे जा सकते हैं।
Correct correct.
जहाँ पे परफॉर्मेंस चाहिए होगा, साइज मैटर करता है, तो हम इस पे और इस पे जा सकते हैं। गाइस, यहाँ पे हमारा वीडियो जो है कंप्लीट हो रहा है, तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जानने को मिला होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
This is the future.